कथा साहित्य जगत में मालती जोशी का नाम किसी परिचय का मोहताज नहीं है। देश और विदेश में फैले लाखों प्रशंसक मालती जी की कहानियों का न सिर्फ आस्वाद ग्रहण करते हैं, बल्कि उन कहानियों के साथ अपनी ज़िंदगी का ताना बाना भी बुनते हैं। एकदम घरेलू और सहज होने के बाद भी मालती जी की कहानियाँ बहुत बड़ा सामाजिक संदेश देती हैं। प्रस्तुत है उनकी कहानी-पुण्यतिथि, मेरी ज़बानी। मैं हूँ सीमा सिंह। तो उर्मी बेटे, आज की तिथि अच्छी तरह याद कर लो। मेरे बाद सब कुछ तुम्ही को संभालना है। मेरे बेटे से कोई आशा मत रखना। वैसे भी पुरुषों को ना ही इन सब बातों में रस होता है और ना ही उन्हें कुछ याद रहता है। हम औरतों को ही परंपराएं निभानी पड़ती हैं, ये हमारी ही जिम्मेदारी होती है। पर मम्मी जी, तिथि कैसे याद रखूंगी? मुझे तो पोथी पत्रा देखना नहीं आता। कोई बात नहीं, कैलेंडर देखना तो आता है ना, तो ये तारीख याद रखो, ग्यारह जुलाई। जैसे ही नए साल का कैलेंडर आए, इस तारीख पर गोला लगा देना। जब जुलाई का पन्ना खुलेगा, तारीख अपने आप याद आ जाएगी। उनकी बात पूरी भी नहीं हो पाई थी कि सीढ़ियों पर जूतों की आवाज़ सुनाई दी। भुवन नीचे उतर रहा था। उसके ऑफिस का समय हो गया था। माँ, मैं निकल रहा हूँ, उसने दरवाजे पर खड़े होकर रोज़ की तरह कहा। पहले प्रणाम तो कर लीजिए, उर्मी ने टोका। प्रणाम किसे? मम्मी जी, आप ठीक कह रही थी, इन लोगों को कुछ भी याद नहीं रहता है। अरे आज पापा जी की पुण्यतिथि है ना। भुवन ने थोड़ा आगे बढ़कर रसोई में झांका। ठाकुर जी के आले के ठीक नीचे एक चौकी बिछी थी, उस पर उसके पिता की बड़ी सी तस्वीर रखी हुई थी। उसकी शादी के समय ये तस्वीर खास तौर पर एनलार्ज की गई थी। तस्वीर पर फूलों का हार पड़ा हुआ था। सामने अगरबत्ती जल रही थी। रसोई घर का फैलारा किसी महाभोज का ऐलान कर रहा था। भुवन ने आग्नेय नेत्रों से माँ को घूरा। वे सिर नीचा करके आलू छीलने लगी। उर्मी लगातार उसे घूरे जा रही थी। वो असहज हो उठा। घुटी सी आवाज़ में बोला, जूते पहने हुए हूँ ना, बाहर से ही नमस्कार कर लेता हूँ। और वो पलट कर चल दिया। पता नहीं प्रणाम किया भी कि नहीं, किया ही होगा, नहीं तो उर्मी उसे छोड़ती नहीं। हमारी ही गलती हो गई, जूते पहनने से पहले उसे याद दिलानी थी, उन्होंने कहा और विषय समाप्त कर दिया। ज़्यादा सोचने के लिए समय भी कहाँ था, रसोई में कितने तो काम पड़े थे। ठीक बारह बजे रिक्शे में सामान लदवा कर दोनों आश्रम की ओर चल पड़े। बहू की मदद से उन्होंने अपनी मर्जी का सब कुछ बना लिया था। खीर, पूड़ी, सब्जी, पुलाव और मुगड़े। मन प्रसन्न था।
आश्रम पहुंचकर उन्होंने सेवकों से सामान उतरवाया और भोजन कक्ष में रखवाया। फिर बहू को लेकर स्वामी जी के कक्ष में गई। स्वामी जी ने बहू को ढेर सारा आशीर्वाद दिया। फिर उसी रिक्शे पर बैठकर दोनों घर लौटी। रास्ते में बहू रानी ने कहा, मम्मी जी, आप ये बहुत ही अच्छा करती हैं, इन लोगों को खिलाकर कितनी तृप्ति मिलती है ना? वैसे तो बेटा ये काम बेटे के करने के हैं, पर भुवन कभी पढ़ाई के लिए कभी नौकरी के लिए बाहर ही रहता आया। अभी दो साल पहले तो यहाँ पोस्टिंग हुई है, इसलिए मैंने ये तरीका अपनाया है। बहुत अच्छा है, बहू ने प्रशंसा की। घर लौटकर दोनों ने भोजन किया और अपने अपने कमरे की राह ली। खाना खाने के बाद घंटा दो घंटा सोने की उनकी आदत है, पर आज नींद ही नहीं आ रही थी। जैसी ही आंखें बंद करती, भुवन की जलती आंखें उन्हें घूरने लगती। वो बहुत नाराज़ है, वो जानती थी, पर जबकि आने को ही थी कि आवाज़ आई, मम्मी जी आप सोई तो नहीं है ना, मैं आ जाऊं? और उसकी अनुमति की प्रतीक्षा किए बिना उर्मी सामने आकर खड़ी हो गई। मम्मी जी एक प्रॉब्लम हो गई है। क्या? आपने तो देख ही लिया कि इन्हें बाबूजी की तिथि भी याद नहीं थी। इन्होंने कल ही आज के शो के टिकट बुक कर लिए थे, कैंसिल करने के लिए कह दूं? क्यों कैंसिल क्यों करोगी? यहाँ का काम तो अब निपट ही गया है, शाम को तुम लोग एकदम फ्री हो। बुरा तो नहीं लगेगा? बुरा क्या लगेगा और किसे लगेगा देवी? अब ये फालतू की बात छोड़ो और जाकर आराम करो, सुबह से लगी हुई हो, मुझे भी थोड़ा सा आराम कर लेने दो। सास की प्यार भरी झिड़की खाकर उर्मी चली गई। वे भी सोने की कोशिश करने लगी। शाम को भुवन लौटा तब भी उसका मूड उखड़ा ही हुआ था। उन्होंने उसे अनदेखा करते हुए कहा, तुम चाय पीकर फ्रेश हो लो, फिर मेरे साथ चला चलना। कहाँ? उसके प्रश्न को अनसुना करते हुए उन्होंने बहू से कहा, हम लोग आधा घंटे में लौट आएंगे, तब तक तुम तैयार हो लेना, पिक्चर जाना है ना। चाय पीकर भुवन उठ खड़ा हुआ। कहाँ जाना है, चलो लौट कर तैयार हो जाऊंगा। और वो जाकर गाड़ी में बैठ गया। वे चुपचाप उसकी बगल में जाकर बैठ गईं। कहाँ जाना है? भुवन ने गाड़ी स्टार्ट करते हुए पूछा। आश्रम। सुबह खाना ले गए थे, बर्तन वापस लाने हैं। आश्रम का रास्ता भुवन का देखा हुआ था, माँ के साथ बचपन में कई बार गया था। उसने गाड़ी ले जाकर गेट के पास खड़ी कर दी। वे उतरकर भीतर गईं। सेवकों के साथ सामान डिक्की में रखवाया। वो चुपचाप बैठा टुकुर टुकुर देखता रहा। लेकिन जब स्वामी जी गेट पर आए तो उतरना पड़ा, प्रणाम भी करना पड़ा। स्वामी जी ने आशीर्वाद दिया और भुवन की माँ से कहा, बहन जी, आपके घर में तो साक्षात लक्ष्मी नारायण विराज रहे हैं, आपको कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी।
उन्होंने पुलकित होकर स्वामी जी को प्रणाम किया और गाड़ी में आकर बैठी। जैसे ही भुवन ने गाड़ी स्टार्ट की, उन्होंने कहा, पाँच दस मिनट कहीं गाड़ी खड़ी कर सकते हो? क्यों? तुमसे कुछ बात करनी है। उसने चुपचाप गाड़ी एक खाली प्लॉट के सामने ले जाकर खड़ी कर दी और माँ की ओर देखने लगा। मुझे मालूम है तुम मुझसे बहुत नाराज़ हो। तब तो यह भी पता होगा कि क्यों नाराज़ हूँ। उसे चुप देखकर उसने कहा, आज तुम पर अचानक ही क्या भूत सवार हो गया था? अचानक क्यों? मैं तो हर साल करती हूँ, बस तुम्हें अच्छा नहीं लगेगा ये सोचकर चुपचाप कर लेती थी। फिर आज ही हंगामा मचाने की क्या ज़रूरत थी? बेटा, घर में नई बहू आई है, उसे उसके ससुर के वजूद का एहसास दिलाना चाहती थी, नहीं तो वो क्या सोचेगी कि कैसे लोग हैं, उस दिवंगत आत्मा को एक बार याद भी नहीं करते। हमारे लिए तो वो अध्याय समाप्त हो गया है, पर जिसके वजूद से मुझे सख्त नफरत है उसके लिए इतना आग्रह क्यों? पिता के रहते अनाथों की सी ज़िंदगी गुजारी है मैंने, मुझे उनके प्रति जरा भी श्रद्धा नहीं है। और तुम्हें भी ये सब करने की क्या ज़रूरत है? तुम्हें भी तो कम दुख नहीं दिए हैं उन्होंने। सिर्फ दुख ही दुख नहीं था बेटा, थोड़ा सुख भी मेरे हिस्से में आया था, पर फिर पता नहीं क्या हुआ। मुट्ठी में बंधी रेत की तरह तिजोरी धीरे धीरे खाली होती चली गई, सब कुछ स्वप्नवत हो गया। तिजोरी अपने आप खाली नहीं हुई थी माताश्री, उसे तुम्हारे पतिदेव बोतल में ढाल कर पी गए थे और तुम्हें पनौती कहकर कोसते रहे, अपना फ्रस्ट्रेशन तुम पर निकालते रहे। छोटा था तो क्या हुआ, मुझे सब कुछ याद है। इसीलिए तो तुम्हें मामा के यहाँ भेज दिया था। ये सब देखने सुनने की उम्र नहीं थी तुम्हारी। दूर था फिर भी तुम्हारे किए का एहसास था मुझे। बीए पास थी तुम, पर तुम्हें नौकरी करने की इजाज़त नहीं थी। खानदान की प्रतिष्ठा का सवाल था। फिर तुमने खर्च को पाटने के लिए टिफ़िन का कारोबार शुरू किया। मोहल्ले वालों को पार्टी के लिए बर्फ़ी और लड्डू बनाकर देने लगी, लोगों के स्वेटर बुनने लगी। इससे भी पूरा नहीं पड़ा तो तुमने ऊपर के कमरे कॉलेज के लड़कों को किराए पर उठा दिए। बाप रे, क्या हंगामा हुआ था तब। हंगामा इसलिए कि वे लड़कों को रखने के पक्ष में नहीं थे। वे चाहते थे कोई परिवार आकर रहे, पर मैं इसके खिलाफ थी। परिवार आता तो घर की कोई बात दबी ढकी नहीं रहती, क्योंकि औरतों की दृष्टि बड़ी तीक्ष्ण होती है, उनसे कोई बात छिपी नहीं रहती, ना उनके पेट में कोई बात पचती है। इससे तो ये लड़के अच्छे, किसी पचड़े में नहीं पड़ते, अपनी पढ़ाई में अपने दोस्तों में मस्त रहते हैं। ऊपर से उनका टिफ़िन का काम भी मुझे मिल गया था। पर उन लड़कों को लेकर तुम पर कैसे कैसे लांछन लगाए गए थे। छुट्टियों में आता तो लगता, उफ, किस नरक में आ गया हूँ। सोचता ये नरक ज़्यादा बुरा है या मामा वाला। अजीब सांसद में जान थी मेरी। जिस दिन इस शख्स की मृत्यु का समाचार मिला वो मेरी ज़िंदगी का सबसे खुशनुमा दिन था। जेल से छूटे कैदी की तरह मैं भागकर यहाँ आ गया था, फिर लौट कर नहीं गया। मामा कहते रह गए कि हायर सेकेंडरी तो पूरी कर लो। मैंने कह दिया माँ अकेली हैं, जो कुछ पढ़ना है यहीं रहकर पढ़ूँगा।
उर्मी ने कभी पूछा नहीं कि शहर में सारी सुविधाओं के होते हुए तुम वहाँ पढ़ने क्यों गए? मैंने कह दिया था कि मामा प्रोफेसर थे, घर में पढ़ाई का वातावरण था, यहाँ तो बस दुकानदारी का माहौल था। सच बात नहीं बताई? क्यों? क्योंकि मैं उसकी दया या करुणा का पात्र नहीं बनना चाहता था। मतलब तुम अपनी इमेज खराब करना नहीं चाहते थे, यही ना? तो बेटा मैं भी तो वही कर रही हूँ। कैसे? देखो बेटा, ये लड़की भरे पूरे परिवार से आई है, उसके घर में परंपराओं का निर्वाह होता है, वहाँ रिश्तों में मिठास होती है, संबंधों की मर्यादा होती है। ऐसे संस्कारों में पली लड़की को अगर पता चला कि तुम अपने पिता का तिरस्कार करते हो तो उसके मन में अनजाने ही तुम्हारे प्रति अश्रद्धा का भाव उत्पन्न होगा। जब उसे इस नफ़रत का कारण पता लगेगा तो तुम्हारे पिता के प्रति अनादर और अनास्था उपजेगी। ऐसे में उसके मन में घर के प्रति आदर और आस्था कहाँ से आएगी? इसीलिए मैं चीज़ों को थोड़ा सकारात्मक स्वरूप देने की कोशिश कर रही हूँ। ये लड़की धीरे धीरे घर से जुड़ने का प्रयास कर रही है। एक बार अच्छी तरह रच बस जाए फिर कोई चिंता नहीं रहेगी। फिर सच्चाई का पता चल भी गया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और सच्चाई तो एक ना एक दिन पता चलनी ही है। तुम्हारे मामा पक्ष के और चाचा पक्ष के लोग तो उधार खाए बैठे हैं कि कब बहू रानी पकड़ाई में आए और कब उसे सारा कच्चा चिट्ठा सुनाए। इसीलिए तो मैं अभी तुम लोगों को कहीं भेजने के पक्ष में नहीं हूँ। सारे निमंत्रण मैंने ठंडे बस्ते में डाल दिए हैं। बोलते बोलते उन्हें अजीब सी थकान हो आई। सिर को पीठ की टेक लेकर उन्होंने आंखें मूंद ली। गाड़ी कब वापसी के रास्ते पर चल पड़ी उन्हें पता ही नहीं चला। घर पहुंचकर जब भुवन ने दरवाज़ा खोला तब वे अपनी तंद्रा से जागी। बहू रानी सस संवर कर दरवाजे में खड़ी थी। पति का चेहरा देखते ही बोली, आप बहुत थके हुए लग रहे हैं, आज रहने देते हैं, फिर कभी चले चलेंगे। वो थका हुआ नहीं है, उन्होंने डपट कर कहा, बस थोड़ा उदास हो गया है, इसीलिए तुम लोगों का जाना बहुत ज़रूरी है, थोड़ा तरोताज़ा होकर लौटोगे। भुवन जब तैयार होकर नीचे उतरा तो दोनों को साथ देखकर उनकी आंखें जुड़ा गईं। स्वामी जी के शब्द याद आए, बहन जी आपके घर में तो साक्षात लक्ष्मी नारायण विराज रहे हैं, आपको कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। डर लगा कि कहीं अपनी ही नज़र न लग जाए। हे प्रभु रक्षा करना, कितने तूफानों के बाद तो ये शांति नसीब हुई है। बच्चों को विदा करके गेट बंद करते हुए उन्होंने मन ही मन कहा, बेटा ये सच है कि उस आदमी ने मुझे बहुत दुख दिए हैं, पर एक सबसे बड़ा सुख दिया है, तुम जैसा होनहार और संस्कारवान बेटा दिया है। उनका ये उपकार मैं कभी भूल नहीं सकती। उनका ये कर्ज मुझ पर सदा रहेगा, इसीलिए साल में एक बार उन्हें याद कर लेती हूँ।
अभी आप सुन रहे थे मालती जोशी जी की लिखी हुई एक खूबसूरत सी कहानी पुण्यतिथि। उम्मीद है कहानी आपको भी अच्छी लगी होगी। कल फिर मिलेंगे। हिंदी का श्रेष्ठ साहित्य नियमित सुनने के लिए मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लाइक करें और शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।